दोस्तों, क्या आपके पास भी इस तरह का पुराना डब्बा वाला टीवी है? तो मैं आपको बता दूं कि आप अपने इस पुराने डब्बा वाला टीवी को स्मार्ट टीवी में बदल सकते हैं। यानी आप अपने इस पुराने टीवी में अपने मेमोरी कार्ड या पेनड्राईव का वीडियो, गाना तथा फ़ोटो इसमें प्ले कर सकते हैं। और इसके साथ ही साथ आप अपने mobile से ब्लूटूथ कनेक्ट करके अपने इस टीवी में एम पी थ्री सॉन्ग भी सुन सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि हम अपने इस पुराने डब्बा वाले टीवी को स्मार्ट टीवी में कैसे बदल सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए हमें एक वीडियो कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। ये है MP5 video card. हम इसी की मदद से अपने पुराने डब्बा वाले टीवी में अपने मेमोरी कार्ड तथा पेनड्राईव का कोई भी वीडियो चला सकते हैं तथा अपने मेमोरी कार्ड के फ़ोटो को भी अपने टीवी में देख सकते हैं। और उसके साथ ही साथ अपने mobile के ब्लूटूथ को ऑन करके इसे कनेक्ट कर देंगे तो हमारे mobile का एम पी थ्री सॉन्ग TV में भी सुनाई देगा। देखिए, ये है डिजिटल वीडियो प्लेयर। इसमें एफएम भी है, ब्लूटूथ भी है, मेमोरी कार्ड है, यूएसबी पोर्ट है, ऑक्स केबल है। यानी इस डिजिटल वीडियो प्लेयर में हमें कई सिस्टम मिल जाते हैं जिससे कि हम अपने पुराने डब्बा वाले टीवी को स्मार्ट टीवी में बदल सकते हैं। ये एम पी फाइव किट देखने में कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। अब आप सोच रहे होंगे कि सेम इसी तरीके का एक एम पी थ्री प्लेयर आता है, कहीं वही तो नहीं है? तो मैं आपको बता दूं कि ये बिल्कुल उससे अलग है। जो एम पी थ्री प्लेयर आता है वो इससे अलग होता है। देखिए, वो इस तरीके का होता है। देखिए, देखने में सेम इसी तरीके का दिखाई दे रहा है, लेकिन इसमें लिखा है डिजिटल वीडियो प्लेयर, जबकि एम पी थ्री प्लेयर में यहाँ पे केवल म्यूजिक स्पीकर लिखा है या फिर एम पी थ्री प्लेयर लिखा होगा। बाकी सभी आइटम लगभग दिए रहते हैं, जैसे U S B, memory card, aux cable, F M. लेकिन यहाँ देखिए एक अंतर है, यहाँ लिखा है एम पी थ्री और यहाँ लिखा है एम पी फाइव, यानी इससे हम वीडियो को प्ले कर सकते हैं, जबकि इस कार्ड से केवल हम ऑडियो ही सुन सकते हैं। और इसके किट में भी बहुत का अंतर है। देखिए, जो वीडियो प्लेयर वाला किट है वो बहुत बड़ा है, इसमें बहुत सारे आईसी लगे हुए हैं, जबकि इस एम पी थ्री किट में कुछ खास नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा है। यही एम पी थ्री किट कभी-कभी बड़ा भी आता है, देखिए इस टाइप का, लेकिन ये भी एम पी थ्री किट है, ये वीडियो किट नहीं है। यहाँ देखिए वीडियो किट में ये बड़े-बड़े आईसी लगे हुए हैं और यहाँ देखिए जैक भी कई दिए हुए हैं। वीडियो प्लेयर में एक, दो, तीन, चार, यहाँ पे चार जैक दिया है और यहाँ देखिए केवल दो ही है। तो ये दोनों है एम पी थ्री किट, जबकि ये है वीडियो किट। तो इसी एम पी फाइव किट की मदद से हम अपने पुराने डब्बा वाले टीवी को स्मार्ट टीवी में बदल सकते हैं।
देखिए इसके रिमोट में भी अंतर है। ये है वीडियो प्लेयर का, जो कि बड़ा सा रिमोट मिलता है और इसमें बहुत सारे फंक्शन मिल जाते हैं। इसमें ये सारे ऑप्शन नहीं दिए हैं, बिल्कुल सिंपल सा है, जबकि वीडियो प्लेयर वाला थोड़ा सा बड़ा है और इसमें कुछ बटन बढ़ गए हैं। तो चलिए हम इसका कनेक्शन समझ लेते हैं कि इसमें कनेक्शन कौन-कौन सा दिया है और इसका कनेक्शन हमें कैसे करना है। देखिए यहाँ पे कनेक्शन करने के लिए चार पोर्ट दिया हुआ है। ये पहला वीडियो के लिए है, ये पावर के लिए है और ये है ऑडियो के लिए। यदि आप माइक का यूज करना चाहते हैं तो ये चौथा वाला है माइक का। तो देखिए ये है वीडियो के लिए, यहाँ पर लिखा है ग्राउंड, मतलब इस साइड का ग्राउंड है, और यहाँ लिखा है सी वी बी एस, ये है वीडियो का। तो इस वीडियो कनेक्शन करने के लिए ये टू पिन वाला तार मिलता है, तो इसे हमें इस तरीके से इसमें लगा देना है। इसमें हमें अपने मोबाइल के चार्जर से पाँच वोल्ट का पावर देना है। यदि इसमें फिट नहीं बैठता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे दो तार सोल्डिंग कर देना है। इस साइड वाला ग्राउंड है और इधर वाला पॉजिटिव है, यानी हमें अपने मोबाइल के चार्जर से इसे पाँच वोल्ट देना है। तो दो तार हम यहाँ पे जोड़ सकते हैं। दो कनेक्शन हमने कर दिया। तीसरा कनेक्शन है ऑडियो का, तो ऑडियो का भी हमें इस तरीके से इसमें लगा देना है, लेकिन ये ऑडियो का भी उल्टा दिया हुआ है। ये जो रेड कलर है ये एफएम एंटीना के लिए है, ये होना चाहिए था इस साइड, लेकिन दे दिया है उस साइड, तो ये गलत कनेक्शन दे दिया है। यहाँ देखिए लिखा है आर आउट, ये ऑडियो का यानी राइट आउट है ऑडियो के लिए। ये बीच वाला ग्राउंड है और इस साइड वाला यहाँ वाला लेफ्ट आउट है। ये तीन है ऑडियो के लिए। और लास्ट में चौथे नंबर पर दिया है म्यूट, ये एफएम एंटीना के लिए है, लेकिन यहाँ पे वायर जो है उल्टा दे दिया है। ये रेड वायर इधर होना चाहिए था, ये तीनों वायर इधर होना चाहिए था। तो कोई दिक्कत नहीं, हम इसी को अलग कर लेते हैं। अब देखिए इस वायर को हम इधर मोड़ देंगे, क्योंकि ये वायर एफएम एंटीना का हो गया और इसमें से जो बीच का है वो ग्राउंड है और इधर का लेफ्ट है और आर वाला राइट है। हम इस तरीके से टीवी में इसका कनेक्शन नहीं कर सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए इस तरीके का ऑडियो वीडियो सॉकेट। देखिए पीला वाला वीडियो के लिए होता है और ये दो होता है ऑडियो के लिए। तो इसी में हमें इनका कनेक्शन करना है। तो इस पीले वाले में हम ग्राउंड को साइड में जोड़ देंगे यहाँ पे, और पॉजिटिव को इस बीच में जोड़ेंगे, देखिए इस तरीके से। तो हम इसे सोल्डिंग से सोल्ड कर देते हैं।
देखिए, हमने यहाँ पर वीडियो कनेक्शन कर दिया है। ग्राउंड वाले को यहाँ साइड वाले में जोड़ दिया है और पॉजिटिव को बीच में। ये देखिए, वीडियो का हो गया। दो बचता है ऑडियो का। रेड वाले में राइट का हम जोड़ देंगे, सफ़ेद वाले में लेफ्ट का। देखिए, ये हो गया कनेक्शन। तो हमारे रंगीन टीवी में इसी तरीके से ऑडियो वीडियो का फीमेल जैक होते हैं। तो हमें एक ऑडियो वीडियो का मेल जैक चाहिए जो कि हमारे टीवी में लगा होता है। उसमें से हम पीले वाले को इसमें लगा देंगे और लाल वाले को लाल में, सफ़ेद वाले को सफ़ेद में। और एंटीना को हम इसी प्रकार से छोड़ देंगे। बचता है पावर वाला। पाँच वोल्ट का हमें इसमें पावर देना है। इसमें पाँच वोल्ट का पावर देने के लिए हमें एक charging connector की ज़रूरत पड़ेगी। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि charging connector कैसा होना चाहिए। तो हमें इस तरीके का एक charging connector चाहिए जिसमें कि हमारे mobile का चार्जर आराम से लग जाए। तो हमें इसी तरीके का charging connector लेकर और इस तार में हमें जोड़ देना है। मेरे पास 3.5 वोल्ट की एक battery है, इसी को मैं इसमें जोड़ के एक बार चेक कर लेता हूँ कि वीडियो किट काम कर रहा है कि नहीं। तो इधर वाले में हम माइनस देंगे क्योंकि ये ग्राउंड है, पॉजिटिव वाले को हम रेड वायर में जोड़ देंगे। तो देखिए, इस 3.5 वोल्ट की battery से भी ये किट काम कर रहा है। हालांकि जब आप इसमें video प्ले करेंगे तो आपको इसमें प्रॉपर 5 वोल्ट देना पड़ेगा। यदि आप इस किट की मदद से अपने टीवी में या फिर कोई भी स्पीकर लगाकर केवल एम पी थ्री सॉन्ग सुनते हैं तो आप इस 3.7 वोल्ट वाली battery से सुन सकते हैं। लेकिन जब आप इस किट में अपना मेमोरी कार्ड लगाएंगे या फिर पेनड्राईव, ताकि आप अपने टीवी में video प्ले कर सकें, तो आपको इसमें प्रॉपर 5 वोल्ट देना पड़ेगा। इस battery की मदद से यदि आप video प्ले करेंगे तो video कहीं-कहीं अटकेगी, सही तरीके से प्ले नहीं होगी। तभी मैंने आप लोगों को केवल चेक करने के लिए दिखाया है। मैं अपने mobile के चार्जर से ही इसमें 5 वोल्ट दूंगा।
दोस्तों, इस एम पी फाइव किट का पूरा कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। आप चाहें तो ऐसे ही अपने टीवी में इसे लगा सकते हैं, लेकिन मैं इस किट को एक डब्बे में फिट कर दूंगा ताकि ये बिल्कुल सुरक्षित हो जाए। इस वीडियो प्लेयर किट में 5 वोल्ट का पावर देने के लिए मैं charging connector को भी लगाऊंगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने इस वीडियो प्लेयर किट को एक डब्बे में फिट कर लिया है। इस डब्बे में मैंने इस किट को कैसे लगाया है इसको मैं यहाँ पर आप लोगों को नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि video बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। यदि आप लोग कहेंगे तो मैं आप लोगों को एक और video बनाकर दिखा दूंगा कि मैंने इस डब्बे में इस वीडियो प्लेयर किट को कैसे लगाया है।
अब चलिए हम इसमें अपने mobile के चार्जर से पावर देते हैं और देखते हैं ऑन होता है कि नहीं। देखिए, यह है मेरे mobile का चार्जर, इसे हम इसमें लगा देते हैं।
ये देखिए ऑन हो गया। ये इसका रिमोट। तो रिमोट से हम इसके मोड को चेंज करके देखते हैं कि चेंज होता है कि नहीं। हम मोड को दबाते हैं, ये देखिए एफएम मोड पे आ चुका है। यहाँ देख लिखा है एफएम। ये है ब्लूटूथ, बी एल यू ई लिखा है, यानी ये अभी ब्लूटूथ मोड पे है। अब चलिए इसे हम डायरेक्ट टीवी में लगा के देखते हैं कि ये सही प्रकार से काम कर रहा है कि नहीं। ये है एक पुराना डब्बा वाला टीवी। इस टीवी के पीछे में या फिर आगे कहीं भी वो जो कलरफुल जैक दिया होता है उसमें ये तीन ऑडियो वीडियो केबल लगा होता है। तो इस तीनों ऑडियो वीडियो केबल को हम पीला वाले में पीला, लाल वाले में लाल और सफ़ेद वाले में सफ़ेद को लगा देंगे। उसके बाद अपने mobile के चार्जर से पाँच वोल्ट का इसमें पावर दे देंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, जैसे ही हमने ऑडियो वीडियो केबल को लगाकर पाँच वोल्ट का पावर दिया तो हमारे इस डब्बा वाले टीवी में इस वीडियो किट का पूरा फंक्शन आ चुका है। सबसे फर्स्ट में दिया है एफएम, उसके बाद aux in, movie, photo, music, Bluetooth, explorer, setting, ये सब ऑप्शन इसमें दिया हुआ है। अब चलिए इस ऑडियो वीडियो किट में हम अपने पेन ड्राइव को लगाते हैं और देखते हैं कि हमारे इस डब्बा वाले टीवी में वीडियो प्ले होता है कि नहीं। यदि आपके पेनड्राईव या फिर मेमोरी कार्ड में एम पी थ्री सॉन्ग होगा तो सबसे फर्स्ट में वही एम पी थ्री सॉन्ग बजना शुरू हो जाएगा। उसके बाद जब आप रिमोट में मेनू बटन को प्रेस करेंगे तो फिर से पूरा ऑप्शन आ जाएगा। वहाँ से आप अपने इच्छा के अनुसार वीडियो प्ले कर सकते हैं, फ़ोटो देख सकते हैं, एफएम सुन सकते हैं। यहाँ देखिए एफएम दिया है, ऑक्स इन, और यहाँ तीसरे नंबर पे दिया है मूवी। तो इस रिमोट में यहाँ पर बीच में एक इंटर का बटन दिया है। इसके बगल वाले बटन को यानी साइड वाले बटन को हम इस तरीके से प्रेस करेंगे तो यहाँ पर मूवी के दोनों साइड में तीर का निशान आ जाएगा। उसके बाद हम इंटर बटन को दबा देंगे तो हमारे पेन ड्राइव में जितने भी वीडियो होंगे उन सभी वीडियो का लिस्ट यहाँ साइड में दिखाई देगा। तो यहाँ से आप किसी भी वीडियो को प्ले कर सकते हैं। चलिए मैं इस वीडियो को प्ले करता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं ये शादी का वीडियो है जो कि बिल्कुल फुल एचडी में है और ये video player full HD video को भी हमारे डब्बा वाले टीवी में प्ले कर सकता है। आप देख ही सकते हैं इस शादी का वीडियो अच्छी प्रकार से इस टीवी में प्ले हो रहा है। इस रिमोट में ये जो नेक्स्ट बटन दिया है, इस नेक्स्ट बटन को यदि हम प्रेस करेंगे तो इसके आगे वाली वीडियो प्ले होना शुरू हो जाएगी। और इस रिमोट से आप टीवी के वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए आप नेक्स्ट बटन दबाते जाएंगे तो इस पेन ड्राइव में जितने भी वीडियो होंगी सभी video one by one play होना शुरू हो जाएंगी।
यदि आपको इस टीवी में फ़ोटो देखना है तो फिर से आप मेनू बटन को प्रेस कीजिए। उसके बाद मूवी के जस्ट बगल में दिया है फ़ोटो, फ़ोटो पे लाकर जब आप इंटर कर देंगे तो आपके पेन ड्राइव में जितने भी फ़ोटो होंगे वो सभी फ़ोटो आपके टीवी में दिखाई देने लगेंगी। यहाँ नीचे में दिया है म्यूजिक, यहाँ से आप एम पी थ्री सॉन्ग भी सुन सकते हैं। और सबसे लास्ट में दिया है सेटिंग, आप चाहें तो इसमें कुछ सेटिंग भी कर सकते हैं। हालांकि इसमें कुछ सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है आपको, जो भी इसमें सेटिंग दिया हुआ है वो बिल्कुल परफेक्ट है। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप लोग भी अपने इस डब्बा वाले टीवी में अपने पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड का कोई भी वीडियो प्ले कर सकते हैं, चाहे शादी कैसेट हो या फिर आपने कहीं का रिकॉर्डिंग किया हो, वो सब इसमें चला सकते हैं। यदि आपको ये एम पी फाइव किट चाहिए तो इस एम पी फाइव किट को ख़रीदने का लिंक मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहें तो वहां से इस एम पी फाइव किट को परचेज कर सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और जुगाड़ वाली वीडियो में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।